सब्सक्राइब कीजिए dhyeya ias चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार, मैं सुनील वर्मा dhyeya ias टीम की ओर से आपका स्वागत करता हूं dhyeya tv पर। हम बात करेंगे डेली करंट अफेयर्स के अपने प्रोग्राम पर, जैसा कि हम प्रतिदिन करते आए हैं। इस वीडियो में मैं दो टॉपिक डिस्कस कर रहा हूं। पहला जो टॉपिक है उसमें हम बात करेंगे इस्तांबुल कन्वेंशन के विषय में, समझने का प्रयास करेंगे कि इस्तांबुल कन्वेंशन क्या है, इसको कब अपनाया गया था, इसके मुख्य प्रावधान क्या हैं, इसके कौन-कौन से ऐसे नियम हैं जिसके वजह से महिला अधिकारों में बढ़ोतरी होती है। तो साथ ही समझेंगे कि वर्तमान समय में जो इसके सदस्य देश हैं वह महिला अधिकारों पर कितनी उदासीनता दिखा रहे हैं और कैसे इस कन्वेंशन से अपने कदम पीछे खींच रहे हैं। तो समझेंगे कि दुनिया के सबसे प्रगतिशील कन्वेंशन में से एक कन्वेंशन तो जिसका नाम है इस्तांबुल कन्वेंशन, यह वर्तमान समय में क्यों चर्चा में बना हुआ है, इससे जुड़े कौन-कौन से मुद्दे इस समय चर्चा में बने हुए हैं। वहीं जो दूसरी खबर है उसमें हम बात करेंगे विश्व जल दिवस के विषय में और समझेंगे कि 22 मार्च को मनाया जाने वाला विश्व जल दिवस हमारे लिए क्यों महत्वपूर्ण है और इस विश्व जल दिवस पर हमें और आपको क्या-क्या सीख लेने की आवश्यकता है। आइए इन्हीं दोनों खबरों को एक-एक करके विश्लेषित करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे इस्तांबुल कन्वेंशन के विषय में। इस कन्वेंशन के जो प्रावधान हैं मैं आगे बताऊंगा, बस अभी संक्षेप में यह समझ लीजिए कि जो इस्तांबुल कन्वेंशन है इसको अपनाया गया था वर्ष 2011 में, अर्थात 2011 में तुर्की के इस्तांबुल में ही इस पर हस्ताक्षर हुए थे और अब तुर्की ने ही कहा है कि हम इस कन्वेंशन से बाहर हो रहे हैं। और यह जो कन्वेंशन है यह महिला अधिकारों की वकालत करता है, उन पर हो रही हिंसा पर रोक लगाता है, महिलाओं के अगर किसी भी प्रकार की असमानता का सामना करना पड़ता है तो यह उसकी निंदा करता है और देशों से यह कहता है कि इस प्रकार की गतिविधियों पर लगाम लगाई जानी चाहिए। कुल मिलाकर जेंडर के आधार पर महिलाओं के साथ होने वाले हर प्रकार के भेदभाव, हिंसा और हर तरह की असमानता के व्यवहार पर यह रोक लगाता है। तो थोड़ा समझते हैं कि वर्तमान समय में क्या हुआ है, फिर समझेंगे कि आखिर ये कन्वेंशन है क्या। तुर्की के राष्ट्रपति रेचेप तैयप अर्दोआन ने महिलाओं की सुरक्षा से जुड़े इस्तांबुल समझौता या कन्वेंशन से तुर्की को बाहर कर लिया है। यह निर्णय इसलिए विवादास्पद है क्योंकि पिछले कुछ सालों से तुर्की में महिलाओं के खिलाफ हिंसा बढ़ी है, जबकि यह कन्वेंशन कहता है कि महिलाओं के खिलाफ होने वाली हिंसा को रोका जाना चाहिए। परिवार, श्रम और सामाजिक मामलों के यहाँ के जो मंत्री हैं उन्होंने इसके पीछे कोई कारण नहीं बताया है, लेकिन जो ट्वीट करके उन्होंने जानकारी दी है वह जो है कि बहुत ही ज़्यादा विवादास्पद है। उन्होंने लिखा है कि हमारे अपने कानूनों, खासकर हमारे संविधान में महिलाओं के अधिकार की गारंटी दी गई है।
हमारी न्यायिक प्रणाली जरूरत पड़ने पर बनाए गए नियम नियम और कानूनों को लागू करवाने के मामले में गतिशील और मजबूत है। तो इनसे यह पूछा जाना चाहिए कि क्या वर्ष 2011 में जब इन्हीं के शहर में यह कन्वेंशन जो है कि हस्ताक्षरित हुआ, उस समय यह संविधान नहीं था या इसके यह नियम नहीं थे? स्वाभाविक है उस समय भी इस्तांबुल और जो है कि तुर्की में इस प्रकार की घटनाएँ हो रही थी, महिलाओं के खिलाफ हिंसा हो रहे थे, जिसको रोकने के लिए यहीं पर क्या किया गया था, एक कन्वेंशन किया गया था। तुर्की में दरअसल कई रूढ़िवादी नेता हैं, कई ऐसे लोग हैं जो प्रारंभ से ही इस कन्वेंशन के विरोध में हैं। उनका मानना है कि यह जो कन्वेंशन है वह जो पारिवारिक संस्थाएँ हैं उनको कमजोर करता है और घरेलू तनाव को बढ़ाता है। इनका यहाँ पर कहना है कि अगर हम महिलाओं को ज़्यादा अधिकार देते हैं तो महिलाएँ क्या करती हैं, वह स्वतंत्रता का उपभोग करती हैं और स्वतंत्रता का उपभोग करने का जो अधिकार है सिर्फ पुरुषों को मिला हुआ है। और जब पुरुष क्या करता है, पुरुष के अधिकारों में कटौती होती है तो इससे क्या होता है, परिवार में कलह बढ़ता है। इनसे यह पूछा जाना चाहिए कि आखिर यह जो कन्वेंशन है जो महिला अधिकारों की बात करता है, महिलाओं को बराबरी का हक देने की बात करता है, इसमें आखिर ऐसी क्या दिक्कत है? सिर्फ और सिर्फ मानसिकता का खेल है और जो पितृसत्तात्मक समाज है वह इसको बनाए रखना चाहते हैं और इसी के कारण पहले से ही क्या करना है, इस कन्वेंशन का विरोध कर रहे हैं। और फाइनली तुर्की ने कह दिया है कि हम इस कन्वेंशन से बाहर होंगे। कुछ लोगों का मानना है कि इससे क्या होता है, जो महिला अधिकारों की बात करने वाला कन्वेंशन है इससे समलैंगिकता को बढ़ावा मिलता है, क्योंकि इस कन्वेंशन में कहा गया है कि सेक्सुअल ओरिएंटेशन के आधार पर भेदभाव नहीं किया जाना चाहिए। तो अगर समलैंगिकता को बढ़ावा मिलता है तो क्या इसके आधार पर महिलाओं के साथ हो रही हर प्रकार की हिंसा से जुड़े हुए कन्वेंशन से किसी को बाहर आ जाना चाहिए? और यह जो आपके समलैंगिकता का मुद्दा है यह तो वैसे भी पश्चिमी एक ऐसी अवधारणा है जिसको अधिकांश देशों में अपनाया जा रहा है और यह व्यक्ति का निजी मामला है। इस निजी मामले से आखिर महिलाओं के ऊपर हो रहे सभी प्रकार के अन्याय और जुर्म को कैसे जस्टिफाई किया जा सकता है? बहुत से नागरिक समूहों और देशों का कहना है कि इस समय तुर्की में क्या हो रहा है कि इस कानून को और सख्ती के साथ लागू करने की आवश्यकता थी, लेकिन तुर्की ने अपने कदम पीछे खींच लिए हैं। जैसे विश्व स्वास्थ्य संगठन का ही डेटा कहता है कि तुर्की में अड़तीस प्रतिशत महिलाएँ ऐसी हैं जिनके साथी ने अर्थात जिनके पार्टनर ने कभी ना कभी हिंसा की, और यूरोप में जो आंकड़ा है पच्चीस प्रतिशत का है। तो समझिए तुर्की जो कि कहता है कि वह क्या चाहता है, यूरोप का भाग बनना चाहता है, लेकिन उसी में क्या है कि जो महिला अधिकारों का आप देख सकते हैं उनके ऊपर होने वाली हिंसा का रेट है वो 38% है, कितना ज़्यादा है। वर्ष 2019 में 474 महिलाओं को उनके ही पति या उनके प्रेमी ने यहाँ पर हत्या की। स्वाभाविक है महिलाओं पर होने वाले जो अत्याचार हैं वह किसी भी तरह से तुर्की में कम नहीं हुए। तुर्की वर्ष 2005 से ही यूरोपीय संघ में शामिल होने का उम्मीदवार है, लेकिन नीतिगत मतभेदों, मानवाधिकार के मुद्दे और तुर्की का जो रिकॉर्ड है इन सब चीज़ों को लेकर, नागरिक अधिकारों को लेकर वह काफ़ी खराब है और इसके कारण जो है कि जो यूरोपीय संघ में शामिल होने का निर्णय है इसको कई बार रोका जा चुका है। अब हम समझते हैं कि आखिर ये कन्वेंशन है क्या। इस्तांबुल कन्वेंशन महिलाओं के खिलाफ हिंसा, जिसमें घरेलू हिंसा, बलात्कार, यौन उत्पीड़न, महिला जननांग का अवभंग करना, उनके सम्मान आधारित हिंसा अच्छा है और साथ ही साथ बाल विवाह को रोकने के लिए क्या करता है, यूरोपियन काउंसिल की एक मानवाधिकार संधि। कुल मिलाकर जो मानवाधिकार का डेफिनेशन है वो क्या है कि जेंडर के आधार पर डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा, उसी डिस्क्रिमिनेशन को खत्म करने की वकालत यह कन्वेंशन करता है। इस संधि को इस्तांबुल में 11 मई 2011 को क्या किया गया था, हस्ताक्षर के लिए रखा गया था। हालांकि ये जो संधि है यह लागू हुई, इफेक्टिव हुई वर्ष 2014 में। इस्तांबुल कन्वेंशन पर अभी तक यूरोपीय संघ तथा 45 देशों ने हस्ताक्षर किए हैं। इस्तांबुल अभिसमय को महिलाओं और घरेलू हिंसा के विरुद्ध हिंसा की रोकथाम तथा उससे निपटने हेतु यूरोपीय समझौता परिषद के नाम से भी जाना जाता है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि जो इस्तांबुल कन्वेंशन है उसको किस अन्य नाम से जाना जाता है, तो इसको जाना जाता है council of Europe convention on preventing and combating violence against women and domestic violence, इसके नाम से जाना जाता है। कुल मिलाकर अगर इस कन्वेंशन के नाम को आप समझें तो इसमें क्या है कि महिलाओं के साथ होने वाली जो हिंसा है उस पर रोकथाम की वकालत करता है। महिलाओं के विरुद्ध विभिन्न प्रकार की हिंसा को रोकने के लिए इस्तांबुल कन्वेंशन में सदस्य देशों की सरकारों के लिए एक न्यूनतम मानक मानक जो है कि स्टैंडर्ड क्या किया गया है, निर्धारित किया गया है। और यह जो कन्वेंशन है सदस्य देशों के लिए कानूनी रूप से एक बाध्यकारी संधि है, अर्थात इस्तांबुल कन्वेंशन पर हस्ताक्षर करने के बाद सदस्य देश इस संधि के प्रावधानों का पालन करने के लिए क्या है, कानूनी रूप से बाध्य होते हैं और इसी बाध्यता से बचने के लिए क्या कर रहे हैं, सदस्य देश इससे बाहर हो रहे हैं। क्या होती है लैंगिक विषमता, थोड़ा इसको समझिए। लैंगिक विषमता का अभिप्राय क्या होता है कि लैंगिक आधार पर महिलाओं के साथ साथ भेदभाव, अर्थात अगर आप महिलाओं और पुरुषों में विभेद करते हैं तो क्या है, जेंडर डिस्क्रिमिनेशन है। गौरतलब है कि न सिर्फ भारत में बल्कि दुनिया में हर जगह पारंपरिक रूप से समाज में महिलाओं को कमजोर वर्ग के रूप में देखा जाता है। अगर आप आदिवासी समाज को छोड़ दें तो अधिकांश जगह ये आपको देखने को मिलेगा। आज भी महिलाओं को घर और समाज दोनों ही जगहों पर शोषण, अपमान, भेदभाव और विभिन्न प्रकार की हिंसा को सहन करना पड़ता है। तो प्रश्न आएगा कि आखिर इस जेंडर डिस्क्रिमिनेशन जिसके खात्मे की बात ये कन्वेंशन करता है, इसके कारण क्या क्या है। अगर इन कारणों को हम समझ लें तो इनको रोकथाम के लिए हम क्या करें, नियम बना दें तो अपने आप क्या हो जाएगा, जो जेंडर डिस्क्रिमिनेशन होता है वो समाप्त हो जाएगा। तो लैंगिक विषमता के पीछे मूल कारण क्या है, वह पितृसत्तात्मक व्यवस्था माना जाता है। जैसा कि तुर्की के विषय में मैंने आपको बताया, तुर्की के लोग क्या कह रहे हैं कि चूंकि इससे क्या होता है, पारिवारिक कलह बढ़ता है, अर्थात महिलाएं जब अपने अधिकारों की वकालत करती हैं, अपने अधिकारों की मांग करती हैं, तो जो पुरुष समाज है उसका ईगो क्या होता है, हर्ट होता है, और वह कहता है कि हम इस कन्वेंशन को ही नहीं मानेंगे। कुल मिलाकर यह जो है कि एक साइकोलॉजिकल और मानसिकता का खेल है जिसे पुरुषवादी समाज अभी छोड़ने को तैयार नहीं है। पितृसत्तात्मक व्यवस्था में पुरुष और महिला पर, पुरुष क्या करता है, महिला पर अपना प्रभुत्व जमाता है और उसका दमन और शोषण करता आया है, और इसी के खात्मे की बात यह कन्वेंशन करता है, लेकिन सदस्य देश इससे बच रहे हैं। पितृसत्तात्मक व्यवस्था ने दुनिया के लगभग सभी धर्मों अर्थात धार्मिक विश्वासों में अपनी वैधता स्थापित की है, और यही कारण है कि इस्लाम जहां जहां पर है वहां पर भी आपको इसका प्रभाव देखने को मिलेगा, हिंदू समाज में भी देखने को मिलेगा, अन्य समाजों में भी, धर्मों में भी देखने को मिलेगा। अर्थात हर जगह थोड़ा कम और ज़्यादा ये क्या है, आपको पितृसत्तात्मक व्यवस्था दिखाई देगी, और इस पितृसत्तात्मक व्यवस्था के उपज क्या दिखाई देगा, महिलाओं के साथ विभेद दिखाई देगा। महिलाओं का सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक सशक्तिकरण नहीं होना क्या है, जो लैंगिक असमानता इसको बढ़ावा देता है। गरीबी भी इसका एक मूल कारण माना जाता है जिससे लैंगिक विषमता को बढ़ावा मिलता है। गरीबी और वृद्धावस्था में सुरक्षा के रूप में लड़कों को क्या दी जाती है, प्राथमिकता दी जाती है। आपने देखा है कि जब एक परिवार गरीब होता है तो उसको क्या लगता है, उसके पास चार लड़के होंगे, चारों काम हाथ जो है कि काम में क्या करेंगे, हाथ बटाएंगे, इससे क्या होगा, वो गरीबी से बाहर आ पाएगा। जबकि आपको पता है कि आज जो भी हमारी सोसाइटी है, समाज है, उसमें बच्चे अपने माँ बाप का कितना ख्याल रखते हैं, या फिर अगर जो है कि चार बच्चे भी हैं लेकिन उनका सही से पालन पोषण गरीबी के कारण नहीं हो पाता है, तो क्या वह बच्चे उस परिवार को कितना आगे बढ़ा पाएं। समाजशास्त्री समाज में महिलाओं के प्रति लैंगिक विषमता के लिए गरीबी और शिक्षा की कमी को भी बताते हैं। लेकिन जैसा कि हमने देखा तुर्की में शिक्षा का स्तर ठीक है, अन्य यूरोपीय देशों में भी शिक्षा का स्तर ठीक है, बावजूद इसके क्या है कि कई देश इससे बाहर निकल रहे हैं। पोलैंड ने भी इस कन्वेंशन से निकलने के लिए कुछ समय के पहले ही कह दिया था, और वापसी के पीछे कारण यह है कि पोलैंड को लगता था कि इस्तांबुल अब इस समय जो क्या है हानिकारक है, क्योंकि इससे बच्चों को स्कूली स्तर पर ही जेंडर इनइक्वालिटी अर्थात जेंडर डिस्क्रिमिनेशन या विषमता के विषय में पढ़ाने की आवश्यकता होती है, और इससे क्या होता है, समाज में लैंगिक विषमता बढ़ने का खतरा होता है। उनका पोलैंड का कहना यह था कि जब हम अपने बच्चों को बचपन से ही ये बताते हैं कि लैंगिक विषमता खराब है, इससे बचना चाहिए, तो इससे क्या होता है, लैंगिक विषमता का प्रचार होता है। इसलिए जबकि ज़रूरत क्या थी कि हम इसको इस रूप में प्रेजेंट करें कि लैंग जो जेंडर जो है कि इनइक्वालिटी है, विषमता है, यह हमारे लिए क्या है, समाज को तोड़ने वाला है, ये खराब है और हमें एक प्रगतिशील सोच की आवश्यकता है जहां पर यह जो चली आ रही परंपरा है अब इसको हमें समाप्त करने की आवश्यकता है। पोलैंड का यह भी मानना रहा है कि इस्तांबुल अभिसमय जैविक लैंगिकता अर्थात बायोलॉजिकल जेंडर के विपरीत सामाजिक सांस्कृतिक लैंगिकता के निर्माण का प्रयास करती है। इसको आसान शब्दों में अगर हम कहें कि जो इस्तांबुल कन्वेंशन है यह क्या करती है, जो, जो है कि बायोलॉजिकल जेंडर है, जिसमें बायोलॉजिकल जेंडर में यह माना जाता है कि पुरुष और महिलाओं में अंतर है, उसके खिलाफ है। खैर, इसके अतिरिक्त यह भी आरोप लगाया गया है कि चाहे पोलैंड हो या तुर्की की इस्तांबुल अभिसमय बच्चों और युवाओं को समलैंगिकता की शिक्षा प्रदान करती है और समलैंगिक परिवारों को बनाने हेतु प्रेरित करती है, जबकि ऐसा कुछ नहीं है। हाँ, अगर किसी व्यक्ति को अपने अधिकार मिले हैं, वह उन अधिकारों का प्रयोग करता है, अधिकारों की मांग करता है, तो इसको दिया जाना चाहिए, चाहे वह जो है कि आ, किसी भी वो समलैंगिक हो या फिर ना हो। अगर समलैंगिकता की मांग भी की जाती है तो क्या है, ये ठीक है, क्योंकि उसमें दिक्कत क्या है कि अगर एक समलैंगिक व्यक्ति पर आप जो है कि फोर्सली क्या करेंगे, उस पर कानून लगाएंगे, तो उससे क्या होती है, एक मानसिक प्रताड़ना से वो गुजरता है, वह कभी भी अपने सेक्सुअल ओरिएंटेशन को बता नहीं पाता और उससे क्या होता है, उसके ऊपर कई तरह के निगेटिव इंपैक्ट पड़ते हैं और इससे आप भली भांति परिचित हैं। पोलैंड की सरकार ने पारंपरिक पारिवारिक मूल्यों को बढ़ावा देने का भी वादा किया है और इसी के कारण क्या किया है, उसने अपने आप को बाहर कर लिया है। भारत में लैंगिक विषमता समझते हैं। चौदहवीं global gender gap index report 2020 में दुनिया के एक सौ तिरपन देशों में भारत 2018 के मुकाबले चार पायदान फिसलकर एक सौ बारहवें स्थान पर पहुंच गया है। चौदह साल पहले जब यह रिपोर्ट प्रकाशित की गई थी तब भारत की स्थिति इतनी खराब नहीं थी एवं ग्लोबल जेंडर गैप के प्रथम रिपोर्ट में भारत क्या था, नाइन्टी एट्थ पोजीशन पर था। Global gender gap index report पुरुषों की तुलना में महिलाओं की आर्थिक सहभागिता, शिक्षा एवं स्वास्थ्य तक उनकी पहुंच और राजनीतिक सशक्तिकरण जैसे चार प्रमुख संकेतकों तथा लैंगिक भेदभाव के न्यूनीकरण की दिशा में किए जा रहे विभिन्न प्रयासों के अध्ययन के पास क्या की जाती है, तैयार की जाती है। कुल मिलाकर इसमें देखा जाता है कि आखिर जो महिलाएं हैं वो आर्थिक रूप से कितनी मजबूत हैं, उनका शिक्षा और स्वास्थ्य का स्तर क्या है, वो कितनी राजनीतिक रूप से सशक्त हैं, उनके साथ भेदभाव अगर होता है तो उसको ख़त्म करने के कितने प्रयास किए गए हैं और उसके आधार पर ये रिपोर्ट बताता है। तो कुल मिलाकर अगर जेंडर डिस्क्रिमिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो भारत की भी कंडीशन ठीक नहीं है। बाल लिंगानुपात में गिरावट, पक्षपातपूर्ण तरीके से लिंग चयन की परंपरा और बाल विवाह, इन सभी से पता चलता है कि लैंगिक भेदभाव और लैंगिक असमानता किस हद तक भारत के लिए एक चुनौती बनी हुई है। आपको पता है कि अगर पता चलता है कि जो है कि अगर गर्भ में पल रही बच्चा जो है कि अगर वह लड़की है तो उसको गर्भपात करा के गिरा दिया जाता है। और आप समझ सकते हैं कि हमारे यहाँ जो आ, जो सेक्स रेशियो का जो डिफरेंस दिखाई देता है उसमें एक प्रमुख कारण ये भी है। महिलाओं के साथ घरेलू हिंसा की घटनाएं अभी भी बहुत होती हैं। विशिष्ट अल्पसंख्यक समूहों की महिलाएं अपने जीवन साथियों की हिंसा का सर्वाधिक सामना करती हैं। पिछले दस वर्षों में भारत में महिलाओं के खिलाफ घरेलू हिंसा देश के सबसे अधिक हिंसक अपराध में से एक रहा है। तो अब देखिए, चूंकि पाँच मिनट में घरेलू हिंसा की घटना भारत में एक बार दर्ज की जाती है, तो प्रश्न आएगा कि आखिर इससे निपटने के प्रयास क्या किए गए हैं। तो भारत सरकार द्वारा वर्ष 2015 से वन स्टॉप सेंटर योजना चलाई जा रही है। इस योजना के तहत हिंसा की शिकार हुई महिलाओं को एक ही छत के नीचे जो है कि मेडिकल और पुलिस सहायता, कानूनी और जो है कि मनोवैज्ञानिक सामाजिक परामर्श देने की वकालत और स्थायी आश्रय भी उनको प्रदान किया जाता है। इसी तरह हमारे पास दहेज निषेध अधिनियम है, हमारे पास अनैतिक व्यापार रोकथाम अधिनियम है, ये जो कुछ कानून है। साथ ही साथ समान पारिश्रमिक अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर है जो सम, क्या करता है, जो मजदूरी का रेट है या जो श्रमिकों का जो मेहनताना है उनके जो है कि समान पारिश्रमिक भुगतान की वकालत करता है। ठीक इसी तरह हमारे पास एक कानून और है, महिलाओं का अश्लील प्रतिनिधित्व प्रतिषेध अधिनियम, जो कि अधिनियम में महिलाओं को विज्ञापनों के माध्यम से जो है कि क्या करता है, उनको इस तरह से अभद्र उनके प्रदर्शन पर क्या करता है, रोक लगाता है, अर्थात उनके चित्रों को जो है कि गलत तरीके से प्रेजेंट करने पर रोक लगाता है। ठीक इसी तरह से हमारे पास घरेलू हिंसा अधिनियम है जो कि हर तरह के जो है कि हिंसा पर रोक लगाता है। इसी तरह कार्यस्थल पर यौन उत्पीड़न जो है कि रोकथाम निषेध और निवारण अधिनियम भी है हमारे पास, जो कि कार्यस्थल पर महिलाओं को सुरक्षा प्रदान करता है। और भारत सरकार ने वर्ष 2018 में आपराधिक कानून संशोधन अधिनियम 2018 पारित करके 12 वर्ष से कम आयु की लड़की के साथ बलात्कार करने पर आरोपी के लिए फांसी का प्रावधान किया है। इन सब के अलावा सरकार द्वारा लैंगिक समानता की दिशा में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, राजीव गांधी योजना, कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय योजना, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना, इंदिरा गांधी मातृ सहयोग योजना जैसी योजनाएं लाई गई हैं। और इसके अलावा जेंडर बजटिंग को भी हम लोग क्या कर रहे हैं, प्रमोट कर रहे हैं। कुल मिलाकर अगर देखें तो महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए जो कानून है काफ़ी महत्वपूर्ण है और इसमें जो है कि सभी देशों को अपना योगदान देने की ज़रूरत है, ना कि इससे पीछे कदम खींचने के। तो इसके जो निष्कर्ष हैं आप वह पढ़ लीजिएगा। हम बढ़ते हैं दूसरे टॉपिक का, जिसका नाम है विश्व जल दिवस 2022। विश्व जल दिवस प्रत्येक साल 22 मार्च को मनाया जाता है। इसका उद्देश्य है स्वच्छ और सुरक्षित सुरक्षित जल की वैश्विक उपलब्धता सुनिश्चित करना तथा जल संरक्षण को बढ़ावा देना और लोगों को जागरूक करना। स्वाभाविक है, विश्व में जब भी ऐसे हम दिवस मनाते हैं, उद्देश्य यह है कि सभी लोग इसमें शामिल हों और उसके मुद्दे को समझें और उसके संरक्षण के लिए प्रयास करें।
ब्राजील के रियो डी जनेरियो में वर्ष वर्ष उन्नीस सौ बानवे में पर्यावरण तथा विकास का संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन, जिसको आप पृथ्वी सम्मेलन के नाम से भी जानते हैं, यहीं पर हुआ और यहीं पर हर साल 22 मार्च को विश्व जल दिवस मनाने का प्रस्ताव लाया गया। वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में संयुक्त राष्ट्र ने अपने सामान्य सभा के प्रस्ताव द्वारा उपरोक्त प्रस्ताव अर्थात 22 मार्च को विश्व जल दिवस मनाने का जो प्रस्ताव था इसको अनुमति प्रदान की और उन्नीस सौ तिरानवे में पहली बार क्या किया गया, विश्व जल दिवस मनाया गया। और इसके बाद से प्रत्येक साल हम क्या कर रहे हैं, विश्व जल दिवस मना रहे हैं। वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में पहले विश्व जल दिवस की जो थीम थी वह थी शहर के लिए जल। तो शहर के लिए जल इसलिए क्योंकि 1990 का जो दशक था शहरीकरण का एक दशक था, लेकिन उसके लिए जल की उपलब्धता एक महत्वपूर्ण मुद्दा था और यह पहला थीम रखा गया। दूसरा जो विश्व जल दिवस हमने 1994 में अपनाया उसका जो थीम था वह था हमारे जल संसाधनों का ध्यान रखना हर एक का कार्य, अर्थात जल संसाधनों के संरक्षण और में सबकी भूमिका का जो वकालत करता है वह है विश्व जल दिवस का। जो दूसरा हमने विश्व जल दिवस मनाया था उसी की यह थीम थी। दुनिया का आपको पता है कि 99% जो वाटर है वह महासागरों, ग्लेशियर, तालाब, झील, नदी के रूप में है और इसमें से अधिकांश आपको पता है 97% से ज़्यादा तो जल जो है कि कहाँ पर है, आपको ओशन वाले एरिया में है जो कि सैलाइन है, खारा है। तो कुल मिलाकर अगर देखें तो 99% लगभग जो जल है हम उसको डायरेक्ट यूज नहीं कर सकते, 1% से कम जल ही हमारे लिए है जिसको हम डायरेक्ट यूज कर सकते हैं और वो भी क्या हो रहा है, समाप्त हो रहा है। एक तरफ जल की मात्रा घट रही है तो दूसरी ओर जनसंख्या बढ़ रही है, औद्योगिक और कृषि गतिविधियां बढ़ रही हैं, जिसमें क्या होता है जल का जो है कि न सिर्फ उपयोग ज़्यादा होता है बल्कि उससे जल प्रदूषण भी ज़्यादा होता है। एक अनुमान के अनुसार एशिया के मध्य पूर्व क्षेत्र, अभी जो क्षेत्र में बता रहा हूँ उनको ध्यान से समझिएगा, एशिया के मध्य पूर्व क्षेत्र, उत्तरी अफ्रीका के अधिकांश क्षेत्र, पाकिस्तान, तुर्की, अफगानिस्तान, स्पेन आदि देशों में वर्ष 2040 तक क्या हो सकता है, अत्यधिक जल तनाव अर्थात वाटर स्ट्रेस का अवस्था आ सकती है। वाटर स्ट्रेस का मतलब यह है कि जनसंख्या बहुत ज़्यादा है लेकिन जल की उपलब्धता न के बराबर होना, और न के उपलब्धता न के बराबर होने का मतलब है कि जल क्या बनेगा, एक तनाव का कारण बनेगा। उस जल को प्राप्त करने के लिए संघर्ष करना पड़ेगा और साथ ही साथ उसके लिए अधिक मूल्य अदा करना पड़ेगा। ऐसी स्थिति को हम वाटर स्ट्रेस के रूप में जानते हैं। इसी तरह बढ़ती जनसंख्या और अन्य क्रियाओं के कारण भारत, चीन, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका, दक्षिण अफ्रीका भी जल तनाव का सामना करने वाले देशों में शामिल हो चुके हैं। वर्ल्ड रिसोर्स इंस्टीट्यूट 2019 की रिपोर्ट के अनुसार दुनिया की आबादी का लगभग एक चौथाई हिस्सा गंभीर जल संकट का सामना कर रहा है।
और जो सत्रह देश हैं वह जल्द ही क्या है, डे जीरो की अवस्था में पहुँच सकते हैं। डे जीरो का मतलब ऐसी अवस्था है जब क्या है आपके लिए जल की उपलब्धता लगभग समाप्त हो जाए। जैसा कि आपने दक्षिण अफ्रीका के केपटाउन शहर के विषय में सुना होगा, वहाँ पर जो है कि क्या है जल लगभग समाप्त हो चुका, लोग वहाँ से माइग्रेट कर रहे हैं और साथ ही साथ वहाँ पर जो जल है वो बहुत ना के बराबर बचा है और इसके वजह से जो शहर का जो क्षेत्र है वह खाली हो रहा है। तो डे जीरो का मतलब ऐसी जो है कि गंभीर जल संकट की स्थिति की जल वहां पर प्रयोग के लिए अब ना के बराबर बचा हुआ है। तो हमने कहा कि सत्रह देश जल्द ही क्या होंगे, डे जीरो की अवस्था में पहुंच जाएंगे। इसमें से एक देश अपना भी है, भारत भी है, और अन्य जो देश हैं इनकी लोकेशन फिर से आप ध्यान दीजिए। ये कतर है, इजराइल है, लेबनान है, ईरान है, जॉर्डन है, लीबिया है, कुवैत है, सऊदी अरब है, इरिट्रिया है, यूएई है, बहरीन है, पाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, ओमान, बोत्सवाना। कुल मिलाकर गल्फ वाला क्षेत्र और उत्तरी अफ्रीका का क्षेत्र सबसे ज़्यादा प्रभावित है। स्वाभाविक है दक्षिण एशिया में भारत सबसे ज़्यादा प्रभावित। गंभीर जल संकट को दर्शाने वाला डे जीरो शब्द उस समय प्रचलित हो गया जब 2018 में दक्षिण अफ्रीका का केपटाउन शहर अपने इतिहास के सबसे बुरे जल संकट में गुजर रहा था। भारत की लगभग 12 से 15 प्रतिशत आबादी इस समय भी क्या है डे जीरो की अवस्था में है, अर्थात उनके लिए जल की उपलब्धता एकदम दुष्कर हो चुका है, उनको जल मिल नहीं रहा है। भारत जल संकट की स्थिति में विश्व में देखा जाए तो तेरहवें स्थान पर है। लेकिन जैसा कि हमने ऊपर सत्रह देशों का जिक्र किया और उसमें हमने कहा कि वह जो क्षेत्र हैं उनमें वाटर स्ट्रेस की कंडीशन क्रिएट हो रही है, जल संकट उत्पन्न हो सकता है, उनमें से भारत भी एक है सत्रह देशों में। तो बाकी जो सोलह देश हैं उनकी जो आबादी है, उन सभी देशों की आबादी की जो टोटल आबादी है सोलह देशों की कुल आबादी से तीन गुना अधिक आबादी कहाँ है, भारत में है। और भारत क्या कर रहा है इस समय जल संकट की अवस्था से गुजर रहा है। विश्व स्वास्थ्य संगठन के मुताबिक एक व्यक्ति को अपनी जरूरत को पूरा करने के लिए हर दिन करीब 25 लीटर जल की आवश्यकता होती है, जबकि भारत में प्रति व्यक्ति जो खपत है दो सौ बहत्तर लीटर है। और इसमें जो सबसे ज़्यादा खर्च होता है वह कृषि कार्यों में होता है, क्योंकि जनसंख्या ज़्यादा है तो हमें अधिक कृषि कार्य करने पड़ते हैं और इसके वजह से ज़्यादा जो है जल खर्च होता है। भारत में अनुमानतः भूजल का लगभग 80 से पिचासी प्रतिशत प्रयोग कृषि कार्य में, 5 से 7 प्रतिशत प्रयोग घरेलू कार्य में और 8 से 10 प्रतिशत जो प्रयोग है वह जो है कि औद्योगिक क्रियाओं में किया जाता है। भारत की लगभग एक चौथाई जनसंख्या गंभीर सूखे से प्रभावित है और वहां पर जल संकट की समस्या बनी हुई। नीति आयोग द्वारा जारी जो है कि कंपोजिट वाटर मैनेजमेंट इंडेक्स के अनुसार 21 जो शहर हैं उसमें लगभग 100 मिलियन से अधिक लोग हैं ये जल संकट की समस्या से गुजर रहे हैं। और ये जो 21 शहर हैं इनका मैं जिक्र अगर करूं तो जैसे आपको पता है कि चेन्नई है, दिल्ली है, बहुत बड़े-बड़े जो शहर हैं वो क्या कर रहे हैं, वाटर स्टेट का वाटर स्ट्रेस का सामना कर रहे हैं। संयुक्त राष्ट्र के छठे महासचिव बुतरस घाली ने 32 साल पहले जब यह कहा था कि अगर समय रहते इंसानों ने जल संकट की महत्ता को नहीं समझा तो अगला विश्व युद्ध जल को लेकर होगा। वर्तमान समय में जो हमारा डायरेक्शन है, हम इसी डायरेक्शन में बढ़ रहे हैं। इसी के कारण नदियों का जो विवाद है वह देखे होंगे आप जो है कि तनाव के स्तर से लेकर युद्ध के स्तर पर तब्दील होता हुआ दिखाई देता है। इस साल जल दिवस की जो थीम रखी है हम लोगों ने, वो रखा है वैल्यूइंग वाटर, अर्थात जो जल का महत्व है वो बढ़ रहा है और इसके महत्व को हमें समझने की ज़रूरत है, इसको कंजर्व करने की, इसको प्रोटेक्ट करने की आवश्यकता है, क्योंकि जो जल का महत्व है बहुत ज़्यादा है, उसका मूल्य बहुत ज़्यादा है। जल नहीं तो यहाँ पर जीवन भी नहीं होगा। वर्ष 2020 की अगर आपसे थीम पूछी जाए तो वह जो थीम थी जल और जलवायु परिवर्तन, वाटर और क्लाइमेट चेंज था। तो water and climate change last year का था। इस साल की जो थीम है वह है वैल्यूइंग वाटर। भारत में महिलाओं को पानी के, पीने के पानी के लिए लगभग छः से चार, छः दशमलव चार किलोमीटर का सफ़र तय करना पड़ता है और इससे क्या होता है, महिलाओं का समय भी बर्बाद होता है, उनके सशक्तिकरण में भी बाधा होती है। इन्हीं सब चीज़ों को देखते हुए विश्व जल दिवस के अवसर पर कल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी 22 मार्च को जल शक्ति अभियान की शुरुआत करेंगे और इस अभियान की जो थीम है where it falls when it falls होगा। तो आपसे पूछा जाए कि ये थीम क्या है तो इसको बताइएगा। ये जो थीम है, ये जो अभियान है ये 22 मार्च से स्टार्ट होगा, 30 नवंबर तक जो है कि 700 शहरों में चलेगा। इस अभियान में दरअसल है क्या, जल शक्ति अभियान में क्या किया जाएगा, लोगों को जागरूक किया जाए, उनको बताया जाएगा जल हमारे लिए कितना महत्वपूर्ण है, आप इसको कैसे प्रोटेक्ट करें, कैसे इसको संरक्षण करें, इन सभी चीज़ों की जानकारी दी जाएगी। 700 जिलों के सभी ग्राम पंचायतों में ग्राम सभाओं का आयोजन, आयोजन किया जाएगा और जल शपथ लिया जाएगा, अर्थात जल की बर्बादी को रोकने का प्रयास किया जाएगा और एक जो है एक, एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग विकसित करने का प्रयास होगा। नीति आयोग की रिपोर्ट के अनुसार जल संकट के मामले में चेन्नई और दिल्ली जल्दी ही दक्षिण अफ्रीका का केपटाउन शहर बनने की राह पर है। जैसा कि मैंने ऊपर आपको जिक्र किया, वहां पर जो है कि क्या हो चुका है, वाटर क्राइसिस क्रिएट हो चुकी है। भारत की 18% आबादी के पास, सोचिए भारत की 18% मतलब विश्व की, सॉरी यहाँ पर भारत नहीं, विश्व की 18% आबादी के पास मात्र 4% जल है और उस जल को भी हम प्रदूषण कर रहे हैं, चाहे हम औद्योगिक क्रियाओं के द्वारा हो, फर्टिलाइजर के द्वारा हो या फिर जो है कि अन्य क्रियाओं के द्वारा हो। हमें समझने की ज़रूरत है कि आखिर जो हमारे पास जल की उपलब्धता वो कितनी कम है। भारत विश्व में सर्वाधिक ग्राउंड वाटर का उपयोग करने वाला देश है, जिसके कारण भूजल अर्थात ग्राउंड वाटर का जो लेवल है तेजी से कम हो रहा है। जैसे एक आंकड़ा है कि 2007 से लेकर 2017 के बीच में जो ग्राउंड वाटर है, जो भूजल है, उसमें 61% का क्या हुआ है, जो है कि कमी आई है। आप समझ सकते हैं 2007 से लेकर 2017 तक 61% जो है कि ग्राउंड वाटर कम हुआ है। अब तक ये जो आंकड़ा है कितना बढ़ चुका होगा। भारत के जल शक्ति मंत्रालय ने 2024 तक सभी घरों में पाइप के जरिए पानी पहुंचाने का लक्ष्य रखा है और इससे क्या होगा, जो स्वच्छ पानी की उपलब्धता सुनिश्चित हो पाएगी। और ये इसलिए हमारे लिए महत्वपूर्ण है क्योंकि भारत में ग्रामीण इलाके के 70% लोग प्रदूषित पानी क्या क्या करते हैं, पीने पर विवश हैं। I hope आप समझ पाए होंगे कि यह जो विश्व जल दिवस के लिए यह हमारे आंकड़े हैं कितने महत्वपूर्ण हैं, हमें किन किन चीज़ों का ध्यान रखने की आवश्यकता है, कितनी जागरूकता को हमें आत्मसात करने के साथ साथ फैलाने की आवश्यकता है। इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much.